आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi, let's read the question. Question है the number of given orbitals which have electron density along the axis is px, py, pz, dxy, dxz, dx, dz square, dx square minus y square में से आपको बताना है कि कौन से ऐसे orbitals हैं जिनमें electron density along the axis है। तो अगर हम बात करते हैं px की, तो, अ, px में क्या होगा देखो, अगर ये हमारा x axis है, राइट, ये x axis है तो ये px orbital हो गया। ये हमारा y axis है तो ये क्या हो गया, py orbital हो गया, राइट। एंड अगर हम कहें कि ये हमारा z axis है तो इसके अलोंग बनाया जाया, बनाया गया orbital will be pz, है ना। तो py को हम कुछ इस तरीके से बना, थोड़ा सा और करेक्ट करके, नॉट लाइक दिस, ऐसे, राइट। तो ये अलोंग द एक्सिस ही है, तो इनकी electron density भी अलोंग द एक्सिस ही होगी। अब अगर बात करते हैं डी एक्स वाई की, ये वाई हो गया, ये एक्स हो गया, डी एक्स वाई जो बनता है वो एक्स और वाई के बीच में बनता है, right. This is D x Y, तो अलोंग द एक्सिस नहीं है इसकी electron density. बात करते हैं डी एक्स जेड की, तो मान लो ये एक्स है और ये जेड एक्सिस है, तो इस केस में भी एक्स और जेड के बीच में बनेगा, तो इस केस में भी नहीं होगा। तो अभी तक किस किस में है, पी के तीनों में है, इन डी के दोनों में नहीं है। अब डी के और भी दो बचे हैं हमारे पास, एक तो है डी जेड स्क्वायर, ठीक है। अगर ये आपका जेड एक्सिस है तो डी जेड स्क्वायर कुछ इस तरीके से होता है, right, d z square, and ये एक्सिस के अलोंग ही है, फाइन। एंड एक आपका है d x square minus y square, तो d x square minus y square इधर ही लाई करता है, अ, मतलब सॉरी ये दोबारा से ड्रॉ करना पड़ेगा हमें। It is along the axis only, X axis के अलोंग एंड वाई एक्सिस के अलोंग। तो ये आपका d x square minus y square है, तो ये भी electron density along the axis देता है। पी के तीन देते हैं लेकिन डी एक्स वाई और डी एक्स जेड नहीं देंगे बस। तो इसमें से कितने हो गए, कितने हो गए, वन टू थ्री, ये नहीं होगा, फोर एंड फाइव, तो टोटल फाइव है और वही इस क्वेश्चन का आंसर है। That is it for the question. Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।